हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Types of System के बारे में। देखिए, सिस्टम की बात करें तो ये यूनिवर्स का एक ऐसा पार्ट होता है जिसको हम थर्मोडायनेमिक स्टडी के लिए सेलेक्ट करते हैं। अब सिस्टम की कौन-कौन सी टाइप्स हो सकती हैं, तो सबसे पहले बात करते हैं Real system की। तो देखिए, अगर हम सिस्टम को एक्सपेरिमेंटल वर्क के लिए सेलेक्ट करते हैं तो उसको हम Real system कहते हैं। और Ideal system की बात करें तो जब हम पेंसिल या पेपर वर्क करते हैं तो उस केस में जो सिस्टम सेलेक्ट किया जाता है उसको हम Ideal system कहते हैं। और Ideal system को हमेशा थर्मोडायनेमिक प्रॉब्लम्स को सिंप्लीफाई करने के लिए कंसिडर किया जाता है। अब बात करते हैं Open system की। तो देखिए, Open system एक ऐसा सिस्टम होता है जो कि सराउंडिंग्स के साथ एनर्जी और मैटर दोनों एक्सचेंज कर सकता है। अब इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए, अगर हम एक बीकर में वाटर लेके उसको बर्नर की हेल्प से हीट करते हैं तो बर्नर की हीट इस बीकर में एंटर करेगी और इससे ये वाटर हीट होगा और इसकी जो वेपर्स होगी वो इस बीकर से एस्केप कर जाएगी। तो इस तरह से इस बीकर में एनर्जी भी एक्सचेंज हो सकती है और मैटर भी एक्सचेंज हो सकता है। या अगर हम वाटर कंटेनिंग बीकर को थर्मोस्टेटेड वाटर बाथ में रखते हैं तो भी ये एक Open system होता है। यहाँ पर जो थर्मोस्टेटेड वाटर बाथ है वो सराउंडिंग्स हो जाएगा। फिर बात करते हैं Closed system की। देखिए, Closed system एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें कि सराउंडिंग्स के साथ एनर्जी तो एक्सचेंज हो सकती है लेकिन मैटर एक्सचेंज नहीं हो सकता। देखिए, अगर हम किसी भी वाटर कंटेनिंग सील ट्यूब को हीट करते हैं तो उस केस में हीट तो इस ट्यूब में एंटर कर जाएँगी, लेकिन हीटिंग करने से जो वाटर वेपर में कन्वर्ट होगा वो इस ट्यूब से बाहर नहीं निकल पाएगी। तो इस तरह के सिस्टम को हम Closed system कहते हैं। फिर बात करते हैं Isolated system की। तो देखिए, Isolated system एक ऐसा सिस्टम होता है जो कि सराउंडिंग्स के साथ न तो मैटर एक्सचेंज करता है और न ही एनर्जी एक्सचेंज करता है। अब देखते हैं इसका एग्जाम्पल। यहाँ पर हम एक ऐसी सील्ड ट्यूब लेते हैं जो कि थर्मली इंसुलेटेड होती हैं। अब इस सील्ड ट्यूब में जो लिक्विड फिल किया हुआ होता है वो अपनी वेपर के साथ इक्विलिब्रियम में रहता है और इस सील्ड ट्यूब से न तो मैटर सराउंडिंग्स के साथ एक्सचेंज हो सकता है और न ही हीट एक्सचेंज हो सकती है। तो इस तरह के सिस्टम को हम Isolated system कहते हैं। इसका सबसे सिंपल एग्जाम्पल हो जाएगा थर्मस फ्लास्क, जिसमें अगर हम हॉट टी, कॉफी या वाटर रखते हैं तो वो काफी देर तक हॉट रहते हैं, क्योंकि जो थर्मस फ्लास्क है वो थर्मली इंसुलेटेड होता है।
अब बात करते हैं Homogeneous System की। तो देखिए Homogeneous System throughout completely uniform होता है। मींस हम कह सकते हैं Homogeneous System में एक फेज ही प्रेजेंट होता है। जैसे इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे pure solid, pure liquid, solution या गैसेस का मिक्सचर। फिर बात करते हैं Heterogeneous System की। तो देखिए Heterogeneous System throughout uniform नहीं होता है, या हम कह सकते हैं Heterogeneous System में दो या दो से ज़्यादा फेजेस प्रेजेंट होते हैं। अब देखते हैं इसके एग्जाम्पल। देखिए अगर हम दो या ज़्यादा इमिसिबल लिक्विड्स की बात करें तो वो Heterogeneous System हो जाएंगे। इसी तरह से एक ऐसा सॉलिड जो कि लिक्विड में डिसॉल्व नहीं होता है वो भी Heterogeneous System हो जाएगा। इसके अलावा अगर कोई लिक्विड उसकी वेपर के कांटेक्ट में आता है तो वहां पर भी दो फेज हो जाएंगे, तो ये भी एक तरह का Heterogeneous System होगा। फिर बात करते हैं Macroscopic system की। तो देखिए इस सिस्टम में large number of particles present होते हैं। ये पार्टिकल्स मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, एटम्स हो सकते हैं या आयंस हो सकते हैं।